हेलो स्टूडेंट्स, मैं SHRI RAM ACADEMY से आपकी संस्कृत की टीचर। तो आज हम पढ़ेंगे द्वितीय पाठा, सेकंड चैप्टर, ठीक है। तो सेकंड चैप्टर में क्या है, स्वर्ण काका, है ना, सोने का कौवा, ठीक है ना। सोने के कौवा किस प्रकार का है, जो सोने का है उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो ये कहानी के रूप में दिया गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। प्रस्तुतो अयं पाठः श्रीपद शास्त्रीणां विरचितं विश्व कथा शतकम इति कथा संग्रहात् गतो अस्ति, ठीक है ना। जो प्रस्तुत पाठ में श्रीपद शास्त्री उनके द्वारा विरचित यानी लिखी गई कथा संग्रह से ये जो कहानी है ली गई है, है ना, प्रस्तुत की गई है। अत्र विविध राष्ट्रेषु व्याप्तानां शतम लोककथानां वर्णनं विद्यते, ठीक है। तो अत्र विधेय राष्ट्र, ये जो राष्ट्र यानी विभिन्न प्रकार के राष्ट्र में व्याप्त है, लोक कथाओं के बारे में वर्णित है। ऐसा कथा वर्म मयांबर देशस्य श्रेष्ठा लोक कथा अस्ति। यह, यह कथा कर्म और कर्म और देश की श्रेष्ठ लोक कथा है, ठीक है ना। अस्या कथायां लोभस्य दुष्परिणामः तथा च त्यागस्य सुपरिणामः स्वर्ण पकाछा कमाधनेन वर्णितो अस्मि, ठीक है ना। क्या है ये, इस कथा में लोभ, लोभ के क्या दुष्परिणाम होते हैं और त्याग के क्या सुपरिणाम होते हैं। यानी लोभ, अगर कोई लालच बुरी बला है, आपने सुनी है ना, तो लालच करने से क्या दुष्परिणाम होगा और त्याग करने से क्या सुपरिणाम होता है, है ना। जब हम किसी चीज़ का त्याग कर देते हैं तो हमें उसके अच्छे परिणाम यानी अच्छा रिजल्ट प्राप्त होता है, उसका वर्णन इस पाठ में किया गया है। ओके, तो चलिए बच्चों अब इसकी कहानी पढ़ते हैं, इसकी स्टोरी क्या है। पुरा कश्चिद ग्रामे कश्चिद ग्रामे एका निर्धनता वृद्धा स्त्री नवसत। एक पुराने गांव में एक निर्धन वृद्धा जो थी, बूढ़ी, वह स्त्री निवास करती थी। तस्या च एका दुहिता विनम्रा मनोहता चसीत। उसकी एक दुहिता थी, दुहिता मीन्स क्या होगी, पुत्री होती है, ठीक है ना। उसकी एक विनम्र पुत्री थी जो बहुत ही मनोहर और विनीत थी। एकदा माता स्थालायाम तंडुलानाम आम निश्चयाम पुत्रीम अधिशत। उन्होंने उसने एक दिन उसकी माता ने, उस पुत्री की माता ने उसे तांडुलान निश्चयाम पुत्रीम अधिशत, उसे चावल की रक्षा कर लिए, करने के लिए नियुक्त किया। तांडुलान मीन्स होता है चावल, ठीक है ना।
उसे चावल दिए और क्या कहा? सूर्य तपे तंडुलान आन खगयो रक्षा। सूर्य के विषय में जब धूप में फैला दूँगी तो तंडुलान इन चावलों की तुम खगों से, पक्षी से रचना, रक्षा इसकी करना। किंचित कलानंतरम एको विचित्रः ककः शम समंज्ञाम तमयम समीपम अगच्छत, है ना। तो वह इस काम के लिए उसकी माँ ने उस पुत्री को नियुक्त कर दिया। तो उसने क्या देखा, जब वह कलांतरम, जब वह तांडुलाम को ताक रही थी, चावल को ताके बैठी थी, तो क्या होता है, विचित्र कका समीपम तस्या समीपम अगच्छत। जहाँ पर तांडुलान रखा हुआ था धूप मर, तो क्या करती है वो कौवे आकर, एक विचित्र कौवा उसके समीप आ जाता है, ठीक है ना। देखिए चित्र बना हुआ है, चित्र में क्या है, ये लड़की अपने घर के सामने खाट बिछी हुई है और उसमें क्या है, तांडुलान यानी कि चावल के, धान के चावल के कुछ दाने पड़े हैं और एक कौवे आकर उसमें क्या कर रहा है, विचरण कर रहा है, उसको चुनना चाहता है, ठीक है ना। तो अब ये क्या करती है उसके बारे में हम आगे पढ़ते हैं, ठीक है ना। ओके, तो नेक्स्ट देखिए क्या लिखा है। नयनादृशः स्वर्ण पक्षो रजत चक्षु स्वर्ण काकस्तया पूर्वः दृष्टा। उसने इस प्रकार के सोने के पंखों वाला कौवा और रजत चक्षु, रजत चक्षु मीन्स होता है चांदी की चोंच वाला कौवा, इससे पहले कभी नहीं देखा था। तथा तंडुलान खदंत हसंतच्छ विलोकत बालिका रोदित रोदित मंद मंदरब्धा। यानी कि जब तंडुलान को, उसके चावलों को जब वह कौवा खाने लगा तो वह बालिका उसे देखकर क्या करने लगी, रुदन करने लगी, रोने लगी, ठीक है ना। तब निवारयन्ति सा प्रार्थयात, तब वह उसके निवारण के लिए कौवा उससे बोलता है, तांडुलाम माँ मत्स्यम मदीय माता अतीव निर्धनम वर्तते। क्या कहती है कि मेरी माता, मेरी माता अतीव निर्धन वर्तते, मेरी माता अति निर्धन है और मेरे ये तंडुलान मत खाओ, ऐसा वो उस कौवे से प्रार्थना करती है। स्वर्ण पंखा कह प्रोवाच, तो वह स्वर्ण पंखे वाला ककह यानी कि कौवा, माँ सुचु सूर्योदय प्रत्यम ग्राम ग्रामम वही पीपल वृक्ष मनु त्वया अगतवम आगत वयम। तुम ऐसा करना जो गांव के बाहर सूर्योदय के समय जो गांव के बाहर पीपल का वृक्ष है, तुम सुबह वहां पर आ जाना, मैं तुम्हारे इन चावलों का मूल्य तुम्हें दे दूंगा। अहम तुभ्यम तांडुमूलम दस्यामि, मैं तुम्हें क्या करूंगा, तुम्हारे इन चावलों का मूल्य तुम्हें दे दूंगा। प्रहृष्टा बालिका निद्रामपि न लेभे।
उस बालिका को रात भर नींद न आई। सूर्योदय यत पूर्वेव सूर्यादत पूर्वमेव, सूर्य उदय के पहले ही सा तत्रोपस्थिता, वह उपस्थित हो गई। वृक्षो असि विलोकस च आश्चर्यचकित सज्जातः तत्र स्वर्णमयः प्रसोदो वर्तते। उसे रात भर नींद नहीं आई। सूर्योदय के पूर्व ही वह क्या करी, वह इस वृक्ष के पास उपस्थित हो गई। और जब वह पीपल के वृक्ष के पास जाती है तो आश्चर्यचकित होकर क्या देखती है कि स्यत सत्र सब स्वर्णमया प्रसादो वर्ते, इस पीपल के वृक्ष पे सोने का महल कैसे बना हुआ है, है ना। यदा ककः शयित्वा प्रबुद्धता तेन स्वर्ण गवच्छतिकर अहो बाले, है ना। यदा कदा, तब जब वह पुकारी उसको तो यदा ककः शयित्वा, तब वह कौवा सोए कर सो कर प्रबुद्धता तेन स्वर्ण गवच्छा कृष्ता, वह क्या करता है, अपनी सोने की खिड़की से महल से उस बालिका को देखता है और क्या कहता है, अहो बाले तुम आगता तिष्ठा अहम त्वत्कृते, तुम बालिका आ गई हो, तिष्ठा जरा रुको, अहम त्वत्कृते सोपान सोपान सोपानम वातरयामि तत्कथम स्वर्णमय रजतमयम ताम्रमम वै, मैं तुम्हें क्या करता हूँ, सोने की सीढ़ी देता हूँ, तो तुम उससे ऊपर आ जाओ, तो तुम सोने की सीढ़ी लोगी, तत्कथम स्वर्णमम या रजत रजतमयम या ताम्रमम हुआ, तुम कौन सी सीढ़ी से ऊपर आना चाहोगी। ऐसा क्वेश्चन उस बालिका से उस कौवे ने कहा। तो कन्या अवदत अहम निर्धन मातु दुहिता अस्मि, मैं एक निर्धन माँ की निर्धन बेटी हूँ, है ना। तम्र तम्र ताम्र सोपानानेन आगच्छामि, मैं तांबे की ही सीढ़ी से ऊपर आ जाऊंगी। परम स्वर्ण सोपानम सावर्णम भवनम अरोहत, पर उसे कौवे ने सोने की सीढ़ी नीचे कर दी जिससे वह ऊपर चली गई। चिरकालम भवने चित्र विचित्र वस्तूनानि सज्जतानि दृष्ट्वा सा विहस्यमं गता श्रांता ता विलोकस्य ककः अवदत पूर्व लघु प्रातः राशः क्रियतां वदं त्वं स्वर्ण स्वर्ण स्थापनम। चिरकाल तक, बहुत देर तक वह उस भवन के अंदर विचित्र सी वस्तुओं को देखती रही। विचित्र की वस्तुएं उसमें सजाई गई थी और दिख रही थी, जिससे वह देखकर विस्मय में पड़ रही थी। कौन? वह गरीब बालिका। श्रांताम तम विलोकम ककः अवदत, तब उस ककह ने, उस सोने के कौवे ने पूछा, पूर्वम लघु प्रातः प्रातः रसा क्रियताम, क्या तुम नाश्ता करोगी, ये सुबह का नाश्ता कर लो। और वदम तुम स्वर्ण स्थलम, है ना, तुम किसमें भोजन करिष्यामि, किम रजत स्थलम या उत ताम्र स्थलायाम, यानी कि तुम सोने की थाली में भोजन करोगी, रजत मीन्स चांदी के करोगी, कि उत ताम्र स्थलम यानी कि ताम्र की थाली पर भोजन करोगी। तो फिर बालिका ने वैसा उत्तर दिया, बालिका अवदत् ताम्र स्थलम अहम अहम निर्धनम भोजन करिष्यामि, मैं निर्धन हूँ इसलिए मैं ताम्र की थाली पर ही भोजन कर लूँगी। तदा सा आश्चर्यचकिता सज्जता यदा स्वर्णकनेन एन स्वर्ण स्थालयाम स्वर्ण थालायाम आम भोजनम प्रवेशित। तो जब उसने ताम्र की थाली मांगी तो सोने के कौवे ने उसे सोने की थाली में भोजन परिवेशित कर दिया, ठीक है ना, भोजन दे दिया। न एतृषाम स्वादुम भोजन नदी बालिका खदितवंती, बालिका ने बड़े ही प्यार से क्या किया, भोजन किया। और काको अवदत बालिके, और कको ने उस कौवे ने बालिके से पूछा, अहम इच्छामि यत् तुम सर्वदा एत तिष्ठ परम तव माता तु एकाकिनी वर्तते अतः त्वाम शीघ्रमेव स्वयं गच्छा। मैं तो चाहता हूँ कि तुम मेरे ही पास रुक जाओ। अत्रैव तिष्ठ, तिष्ठ मीन्स क्या होता है, मैं चाहता हूँ कि तुम यहीं रुक जाओ, पर तुम माता, तुम माता तुम एकनानि वर्तते, तुम अपनी माता की अकेली पुत्री हो, अतः तुम शीघ्रमेव स्वगृहं गच्छ, इसलिए तुम क्या करो, घर को जल्दी शीघ्र ही जाओ। इत्युक्ता ककः, उसके बाद उस, उस ककह ने, उस कौवे ने काभ्यांतरम तीव्रम मंजूषः निश्रायता प्रत्यावदत बालिके यथेच्छम ग्रहाणम मंजुकेशाम, है ना, उसने क्या कहा, कक्षाभ्यंतरम तीव्र मंजूषा, उस कक्ष में लाकर उसने तीन पेटियां उसे दी और उससे पूछी, निशार्थम तब प्रत्यावदत बालिके यथेच्छम ग्रहण मंजूषा में कम, यानी तुम कौन सी इस पेटी को लेना पसंद करोगी। मंजूषा मीन्स क्या होती है, एक पेटी थी वो दिखाई दी थी उसको, वो लेना कौन सी पसंद करोगी। लघुत्तमा मंजूषा प्रहृतम बालिकम कहितम इतम इव मदीतम तंडुलाम मूल्यम, है ना, मेरे चावलों के मूल्य के लिए ये छोटी सी जो मंजूषा है, पेटी है, वह उसे ग्रहण करके क्या करती है, चली जाती है, ठीक है। गृहमाक्तम एक मंजूषा समुद्र पंडितम एवं दा महर्षति हीराकड़ी विलोकश प्रहरिता तांदु द्वारिकम जा सजाता, है ना। इस प्रकार से वह पेटी को ले जाती है और उस पेटी को खोलती है तो उसमें हीरे ही हीरे थे जो अमूल्य थे। तस्मीन में वो ग्रामम एक अपारा लुब्धा वृद्धा नवसत, इस प्रकार से वह क्या हो जाती है, एक अमीर लड़की बन जाती है और उसका जीवन यापन चलने लगता है। उसी गांव में तस्मिन् ग्रामे एका अपारा लुब्धा वृद्धा नवसत। उसी गांव में कुछ दूर पर एक वृद्धा रहती थी। तस्या अपि एक पुत्री, उसके पास भी एक पुत्री थी। एषायाम तस् स्वर्णकाकस्य रहस्यम ज्ञातवती, उसे सोने के कौवे का रहस्य मालूम पड़ गया। तो उसने क्या किया? सूर्य तपे तंडुलाम निश्चयम तपयामि स्तुवंता रक्षार्थ नियुक्ता। उसने उसी तरह उस तंडुलान को धूप में रखा और उसकी रक्षा के लिए अपनी पुत्री को नियुक्त कर दिया। तथैव स्वर्ण पक्षा कका तंडुलान भक्षयान तमामी तत्र वैक्यम कार्यत, है ना। उसी प्रकार से कौवा आया और तंडुलान के भक्षण को भक्षण करने लगा। तब क्या हुआ? प्रतिस्थिता गत्वा सा कका निर्भत्सवती प्रचोदयत। तो क्या उस लड़की ने क्या कहा? निर्भत्सयंती प्रवोचत। तो भो नीच काकः अहम मागता मध्यम तंडुलान मूल्यम प्रयच्छा। तो वह लड़की क्या कहती है कि हे नीच कौवे, तुमने आकर मेरे तंडुलान को खा लिया है, अब मधम महम तंडुलाम मूल्यम प्रयच्छा, मुझे क्या करो, इन, इन क्या करो, इन चावलों का मूल्य मुझे दो। कको ग्रहिता अहम तुम रहे सोपनाम सोपानाम अवतरयामि, ठीक ना। उसी प्रकार से वह उसे बुलाता है, ठीक है। वह उसके पीपल के वृक्ष के पास जाती है और जब वह जाती है तो क्या होता है? अहम तत्कृते सोपानम अवतरंती। तो वह कौवे बोलता है कि तुम सोने की सीढ़ी से आओगी, यह तत्कृतम स्वर्णम रजतम या ताम्रमम। उसी प्रकार से क्वेश्चन करता है जिस प्रकार उस गरीब बालिका से किया था। तो वह क्या बोलती है? वो लोभी लड़की थी, है कि नहीं? तो उसने क्या कहा कि मैं सोने की सीढ़ी से ही आऊंगी। गवर्तिया बालिका प्रोक्तम स्वर्णमेन सोपनेन अहम अगच्छामि। गवरितिया गर्वितया बालिकया प्रोक्तम स्वर्णमेव सोपनेन अहम अगच्छामि, मैं सोने की सीढ़ी से ऊपर आऊंगी। परम स्वर्ण ककस्ते कृते ताम्रमयम सोपनमेव प्रयच्छत। तब उसे ककाह ने सोने की नहीं तांबे की सोपान ता, तांबे की सोने तांबे की सीढ़ी भेजी। स्वर्ण ककमस्ता भोजनपि ताम्र भजने एवं अकारत। और उसे सोने की थाली पर नहीं तांबे की थाली पर उसके भोजन कराया। प्रतिनिवृत्ति काले स्वर्णकायनेन कक्षांतरम निवृत्त मंजूषा तत्पुरः समुद्रिस्ता लोभिष्टा सवृहताम मंजूसम गृहीतवानी। उसी प्रकार उसने स्वर्ण कौवे ने उस कक्ष से उसे तीन पेटियाँ दिखाई, उसमें से उसने क्या किया, वह लोभ बस उसने सबसे बड़ी पेटी को क्या कर लिया, गृहीतवंती बृहतामा, उन्हीं की जो सबसे बड़ी पेटी थी उसे क्या कर दिया, ग्रहण कर लिया। गृहमागतम सा तरिसा यावद मंजूसा चाटयन्ति तावत ताम्यम भीषण कृष्ण सर्पो विलोकित। और जैसे हुए अपने घर जाती है और उस मंजूसा को खोलती है तो उसमें क्या होते हैं, भीषण काले काले सर्प निकलते हैं। लुब्धमाम बालिकाय लोभश फलम प्राप्तम तदनंतरम सम लोभम हम प्रत्यचत, है ना। तो इस प्रकार से उसे लोभ के कारण, लोभ का फल उसे इस प्रकार से प्राप्त हुआ कि वहाँ पर भीषण सर्प उसे उस पेटी पर मिले और उस बालिका ने लोभ नहीं किया था, ईमानदारी से मांग की थी, तो उसे क्या किए, हीरे प्राप्त हो गए, है ना। तो आया समझ में, यानी कि जो लोभी होता है उसे एक न एक दिन उसकी ईमानदारी का ईमानदारी का इनाम जरूर प्राप्त होता है और जो लोभी होता है वह एक दिन क्या हो जाता है, अपने ही लोभ में फंस जाता है। ठीक है, आया समझ में। तो इस स्वर्ण काका पाठ का समाप्तिकरण हो गया है। अब हम इसके अभ्यास को एक नज़र डालेंगे। देखें जरा, शब्दार्थ दिए गए हैं तो शब्दार्थ आपको पढ़ना है, ठीक है ना। तो शब्दार्थ आप इसको देख डालें। इसके बाद यहाँ पर देखिए एक पदेन उत्तर लिखे गए हैं, माता काम अधिसत, है ना, और स्वर्ण काका कान खादित। तो ये आपको मालूम है, इनमें एक एक पद के उत्तर हैं, उनको देना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर दिया गया है अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषा लिखत, ठीक है। निर्धनाय वृक्षा वृद्धाय दुहिता की दशा असीत, है ना। तो जो निर्धन वृद्ध थी उसकी दुहिता कैसी थी, विनम्र और मनोहर थी, है ना। इसको एक वाक्य में उत्तर देना है। ऊपर हमको देना था कि स्वर्ण काका का नवदत, तो स्वर्ण काका क्या करने आया था, तंडुलान खाने आया था, ठीक है। तो उसका एक पद में और इसका एक वाक्य में हमको उत्तर देना है, ठीक है। तो अगर हमने बड़े ध्यान से इस पाठ को पढ़ा होगा, समझा होगा, तो उसका उत्तर आसानी से हम दे सकेंगे। नेक्स्ट देखिए, अधोलिखित नाम शब्दानाम विलोमम पदम पठात चित्वा लिखत। इसे ध्यान से देखें। अधोलिखित शब्दानाम यानी जो शब्द दिए गए हैं वो विलोम शब्द का क्या करना है, उसका विलोम लिखना, विपरीतार्थी शब्द अपोजिट लिखना है। तो पश्चात मीन्स होता है बाद में, और उसका पूर्व क्या होगा, संस्कृत में लिखेंगे पूर्वम।
हसितुम का क्या होगा? रोदितुम, हंसना, और उल्टा होगा उसका रोना, तो संस्कृत में होगा रोदितुम। और अथ, अधा का मतलब होता है क्या होता है? नीचे, आधार, और ऊपरी का मतलब होता है ऊपर। श्वेत का मतलब होता है सफ़ेद और कृष्ण का मतलब होता है काला। सूर्यास्त का मतलब होता है सूर्योदय, सूर्यास्त मीन्स होता है सूर्य का ढलना और सूर्योदय मीन्स होता है सूर्य का उगना। सुप्ता मीन्स होता है सोता हुआ, शुप्ता मीन्स होता है बेटा, और वृद्धा मीन्स क्या होता है? प्रबुद्धा। सुप्ता और प्रबुद्धा, सोता हुआ और जागता हुआ, तो उसे लिखेंगे प्रबुद्धा। आया समझ में? फिर संधि कुरुत, तो हम आपको संधि विस्तार से बताएंगे, ठीक है। जब ग्रामर पोर्शन पढ़ाएंगे तो हम आपको संधि बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे और आपकी भी उसमें सहमति लेंगे, ठीक है ना। लेकिन अभी यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? विच्छेद लिखा हुआ है, और विच्छेद को हमको शब्दों में रूपांतरित करना है। तो निधन औसत लिखा है, तो ये क्या है? यण संधि है। तो जो ई है और आ है, ये जो ई है इसमें छोटी ई नी ऐसा लगा है तो छोटी ई है ये, है ना। अगर ऐसा होता तो क्या हो जाता, ये बड़ी ई हो जाती। तो ई, ये जो छोटी ई है, है ना, वो क्या है? ये जो छोटी ई है और आ, है ना, मिलकर क्या बन जाते हैं? क्या मिल जाते हैं? ऐ बन जाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हो जाता है, क्या हो जाता है? न्यौसत। निधन औसत का हो जाता है न्यौसत। ये यण संधि है, ये बहुत ही सरल है। सूर्य धन उदय, तो सूर्य धन उदय, तो ये सूर्य जो पहला पद है तो सूर्य में या में आ है और धन के बाद उ है, है ना, सेकंड पद पर यानी दूसरे पद पर जो उत्तर पद है तो उसमें उ है, तो आ उ मिलके क्या बन जाते हैं? ओ बन जाते हैं, तो बन जाता है सूर्योदय। तो यह हो जाएगा सूर्योदय गुण संधि। इसी प्रकार से सूर्योदय की तरह है वृक्षस धन उपरी, तो वृक्षो धन उपरी ही धन अकार्यत, तो क्या हो जाएगा? अकार्यत, है ना। इस प्रकार से आपको संधि का संधि शब्द करने हैं, ठीक है ना। मैंने दो तीन एग्जाम्पल में बता दिए हैं और मैं आपको पूर्ण रूप से आपको पीडीएफ के ज़रिए मैं आप तक पहुंचा दूंगी, और जब ग्रामर का पोर्शन लूँगी तो मैं आपको क्या करूँगी, उसमें एक्सप्लेन भी करते जाऊँगी। Okay, then thank thank you students, मुझे सुनने के लिए आपका धन्यवाद।